नमस्कार, स्वागत है झारखंड की फटाफट ताजा बड़ी खबरों में। पहली बड़ी खबर, 18 से 20 जुलाई तक सांकेतिक हड़ताल पर रहेंगे झारखंड के मनरेगा कर्मचारी। झारखंड के मनरेगा कर्मचारी संघ ने 18 से 20 जुलाई तक सांकेतिक हड़ताल की घोषणा की है। साथ ही मांगे पूरी नहीं होने पर 22 जुलाई से अनिश्चितकालीन हड़ताल शुरू किए जाने की घोषणा की है। बता दें कि झारखंड राज्य मनरेगा कर्मचारी संघ के कर्मी अपने प्रस्तावित आंदोलन वादा निभाओ अस्थायी करो कार्यक्रम के तहत 18 से 20 जुलाई तक सांकेतिक हड़ताल पर रहेंगे। खबर है कि संघ ने कहा है कि पिछले विधानसभा चुनाव से पूर्व मुख्यमंत्री ने संवाद कार्यक्रम में आकर मनरेगा कर्मियों की सेवा को अस्थायी करने का खुले मंच से वादा किया था, लेकिन इसे पूरा नहीं किया गया। इससे कर्मियों में आक्रोश है। झारखंड में बारहवीं पास के लिए 800 से अधिक पदों पर निकली नौकरियां। झारखंड में नौकरी का सपना देख रहे युवाओं के लिए बड़ी खबर है। बता दें कि झारखंड स्टाफ सिलेक्शन कमीशन यानी जेएसएससी ने Jharkhand inter level competitive examination 2023 के माध्यम से योग्य उम्मीदवारों से आवेदन मांगे हैं। वे कैंडिडेट जो इन पदों के लिए आवेदन करने की जरूरी योग्यता और इच्छा रखते हैं, वे बताए गए प्रारूप में अंतिम तारीख के पहले आवेदन कर सकते हैं। बता दें कि ऐसा करने के लिए आपको जेएसएससी की ऑफिशियल वेबसाइट पर जाकर देखना होगा। इन पदों पर आवेदन कर जी हाँ करने के लिए उम्मीदवारों को झारखंड कर्मचारी चयन आयोग की आधिकारिक वेबसाइट पर जाना होगा। बता दें कि इसका पता है J S S C dot I N. इस वेबसाइट से आवेदन भी किया जा सकता है और इन पदों का विवरण भी देखा जा सकता है। बता दें कि झारखंड की इंटर लेवल प्रतियोगी परीक्षा के लिए आवेदन 15 जुलाई से शुरू हो गए हैं और फॉर्म भरने की अंतिम तिथि 16 अगस्त 2024 है। झारखंड में अगले पाँच दिनों तक धीमी रहेगी मानसून की रफ्तार। झारखंड में बारिश के कारण से तापमान में गिरावट तो हुई है, लेकिन मानसून की गति बेहद कम हो गई है। बता दें कि मौसम विज्ञान केंद्र की माने तो 21 जुलाई तक झारखंड के अलग-अलग इलाकों में हल्के से मध्यम दर्जे की बारिश की संभावना है। मौसम विभाग की माने तो मानसून की रफ्तार अगले पाँच दिनों तक धीमी रहेगी। इस दौरान कहीं भी भारी बारिश का अनुमान नहीं है। बता दें कि मानसून में अपेक्षा के अनुरूप बारिश नहीं होने से कोयलांचल के किसानों में निराशा भी है। वहीं आषाढ़ महीना समाप्त होने के सप, एक सप्ताह बचे हैं, फिर भी यहाँ की नदियों व खेतों में पानी की कमी है।
बजट से पहले हलवा सेरेमनी, वित्त मंत्री ने अपने हाथों से बांटी मिठास। बजट पेश होने से पूर्व हर वर्ष की तरह इस वर्ष भी वित्त मंत्रालय में हलवा सेरेमनी का आयोजन किया गया। हलवा सेरेमनी के दौरान वित्त मंत्री निर्मला सीतारमन, वित्त राज्य मंत्री पंकज चौधरी के अलावा वित्त मंत्रालय के आला अधिकारी मौजूद रहे। बता दें कि हलवा समारोह में वित्त राज्य मंत्री श्री पंकज चौधरी, वित्त मंत्रालय के सचिवों, सीबीडीटी और सीबीआईसी के अध्यक्षों के अलावा वित्त मंत्रालय और नॉर्थ ब्लॉक बजट प्रेस के अधिकारियों ने भी भाग लिया। वित्त मंत्री निर्मला सीतारमन में स्वयं जी हां सीतारमन ने स्वयं अपने हाथों से बजट की शुभ शुरुआत वाले इस मीठे हलवा को वित्त राज्य मंत्री, अधिकारियों और वित्त मंत्रालय नॉर्थ ब्लॉक बजट प्रेस के अन्य कर्मचारियों को बांटा। वहीं हलवा सेरेमनी के पीछे की मान्यता है कि भारतीय परंपरा में हलवे को बेहद शुभ माना जाता है। हर शुभ काम को करने से मीठा खाने का रिवाज है रहा है। लिहाजा बजट जिसमें पूरे देश का खर्चे का लेखा जोखा होता है, उसकी छपाई से पूर्व इस हलवा समारोह को निभाया जाता है। हलवा सेरेमनी में पहले एक बड़ी कड़ाही में भारतीय मिठाई हलवा तैयार किया जाता है, जिसमें मौजूदा वित्त मंत्री औपचारिक रूप से कड़ाही को हिलाते हैं। दस में से नौ मोबाइल यूजर्स कॉल ड्रॉप की समस्या से हैं परेशान, वाईफाई के जरिए कॉल करने का बढ़ा ट्रेंड। देश में हाल में एयरटेल, जियो और वोडाफोन आइडिया ने अपने रिचार्ज प्लान के कीमत बढ़ाए हैं। हालांकि रेट बढ़ने के बाद भी मोबाइल कॉल को लेकर कई परेशानियां ग्राहक अभी भी झेल रहे हैं। खबर है कि लगभग नवासी प्रतिशत मोबाइल यूजर्स को पिछले तीन महीने में कॉल ड्रॉप की समस्या का सामना करना पड़ा और 10 में से 9 लोगों ने कॉलिंग और मैसेजिंग ऐप के जरिए कॉल करने के लिए वाईफाई नेटवर्क का इस्तेमाल किया है। बता दें कि एक सर्वे रिपोर्ट में यह डेटा पेश किया गया है। Online survey firm local circles ने सोमवार को अपनी रिपोर्ट जारी करते हुए कहा है कि मार्च और जून के बीच मोबाइल फ़ोन यूजर्स को कॉल ड्रॉप की अधिकता का सामना करना पड़ा है। यह सर्वेक्षण तीन सौ बासठ जिलों से सवालों पर आई कुल बत्तीस हजार प्रक्रियाओं पर आधारित है। सेंट्रल रेलवे में दसवीं पास के लिए नौकरी का सुनहरा मौका। रेलवे में सरकारी नौकरी की तलाश कर रहे युवाओं के लिए बड़ी काम की खबर है। भारतीय रेलवे भर्ती बोर्ड की ओर से सेंट्रल रेलवे में अप्रेंटिस के खाली पदों पर भर्ती के लिए नोटिफिकेशन जारी हुआ है। जारी नोटिफिकेशन के अनुसार कुल 2424 खाली पदों पर भर्तियां की जाएंगी। इस भर्ती के लिए आवेदन प्रक्रिया ऑनलाइन मोड में शुरू हुई है। इसमें ऑनलाइन आवेदन करने के लिए उम्मीदवार को आरआरसी रिक्रूटमेंट की official website R R C C R dot com पर जाना होगा।
खबर है कि रेलवे भर्ती सेल की ओर से जारी इस वैकेंसी के लिए आवेदन प्रक्रिया 16 जुलाई 2024 से शुरू हो रही है। इसमें ऑनलाइन आवेदन करने के लिए उम्मीदवारों को 15 अगस्त 2024 तक का समय दिया गया है। इस वैकेंसी के लिए ऑनलाइन आवेदन कर सकते हैं। शुरू हुए डाक सेवक के चौवालीस हज़ार दो सौ अट्ठाईस पदों के लिए आवेदन। हाल ही में ग्रामीण डाक सेवक, जी हाँ जीडीएस के चौवालीस हज़ार दो सौ अट्ठाईस पदों को भरने के लिए जो नोटिफिकेशन जारी हुआ था, उसके लिए 16 जुलाई से आवेदन की विंडो खुल गई है। खबर है कि इस विज्ञप्ति के माध्यम से भारतीय डाक में भर्ती की जाएगी। इन पदों के लिए मात्र दसवीं पास उम्मीदवार आवेदन कर सकते हैं। इसके अलावा कोई और ख़ास योग्यता नहीं मांगी गई है, लेकिन लोकल भाषा आनी चाहिए। अगर आप भी इस बम्पर नौकरी के लिए इच्छुक हैं तो अप्लाई विंडो को खोल दिया गया है। आवेदन करने से पहले सारी जानकारी समझ लें। बता दें कि देश की सबसे बड़ी डाक नेटवर्क सेवा इंडिया पोस्ट ने ग्रामीण डाक सेवक यानी जीडीएस के पदों पर आवेदन करने के लिए विंडो खोल दी गई है। इसमें कहा गया है कि नौकरियों के लिए India post GDS online dot G O V dot I N के माध्यम से आवेदन किया जा सकता है। बता दें कि ग्रामीण डाक सेवक के चौवालीस हज़ार दो सौ अट्ठाईस पदों को भरने के लिए ऑनलाइन आवेदन करना होगा। अन्य किसी प्रकार से किया गया आवेदन मान्य नहीं होगा। चाँद पर रुकने का सच होगा सपना, वैज्ञानिकों ने कर ली रहस्यमयी जगह की खोज। चाँद पर रुकने का लोगों का सपना सच हो सकता है। अंतरिक्ष वैज्ञानिकों को इसको लेकर बड़ी सफलता हाथ लगी है। खबरों की माने तो वैज्ञानिकों ने चंद्रमा पर एक गुफा की पुष्टि की है। यह उस स्थान से ज़्यादा दूर नहीं है जहाँ 55 साल पहले नील आर्मस्ट्रांग और बज एल्ड्रिन उतरे थे। वैज्ञानिकों ने कहा है कि यहाँ इसके अलावा अन्य सैकड़ों गुफाएँ भी हैं। अंतरिक्ष यात्री भविष्य में इनका इस्तेमाल अपने खोजी अभियानों में कर सकते हैं। इटली के नेतृत्व वाली एक टीम ने सोमवार को बताया कि चाँद पर सबसे गहरे ज्ञात गड्ढे से एक बड़ी गुफा के होने के सबूत मिले हैं। यह अपोलो 11 के लैंडिंग स्थल से मात्र 250 मील यानी 400 किलोमीटर दूर ट्रांक्विलिटी सागर में स्थित है। इस गड्ढे की तरह वहाँ पर 200 से ज़्यादा गड्ढे मौजूद हैं। इनका निर्माण लावा ट्यूब के फटने से हुआ है। शोधकर्ताओं ने नासा के लूनर रिकॉनिसेंस ऑर्बिटर की मदद से लावा को धरती पर मौजूद लावा से विश्लेषण किया है।
इग्नू में नामांकन के लिए छात्रों के पास मिला एक और मौका, इस दिन तक बढ़ाई गई अंतिम तिथि। Indira Gandhi national open university यानी इग्नू ने ऑनलाइन डिस्टेंस एजुकेशन कार्यक्रमों के लिए जुलाई 2024 नामांकन साइकिल के लिए रजिस्ट्रेशन डेट को आगे बढ़ा दिया है। पात्र और इच्छुक छात्रों को 31 जुलाई से पहले आधिकारिक website IGNOU admissions dot Samarth dot E D U dot I N के माध्यम से आवेदन करना होगा। बता दें कि इससे पहले आवेदन करने की अंतिम तिथि 15 जुलाई थी, जिसे आगे बढ़ा दिया गया है। इस नामांकन साइकिल के जरिए master graduate, diploma, post diploma course में एंट्री मिलेगा। हालांकि इग्नू ने कई कोर्सेज के लिए रिफंड नीति के अनुसार नियम बनाए हैं। यदि कोई उम्मीदवार आवेदन पुष्टि से पहले आवेदन रद्द करता है तो उसे पूरी कीमत वापस मिल जाएगी। यदि उम्मीदवार आवेदन पुष्टि के बाद आवेदन रद्द करता है तो उसे प्रोग्राम फीस के पंद्रह प्रतिशत के बराबर राशि या कम से कम दो हज़ार रुपये का भुगतान दंड स्वरूप काट लिया जाएगा।